हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब और आईए सीधे आपको तस्पीरे दिखाते हैं दिली की मुक्रमत्री अर्विंद केज्रिवाल इस्पक्ट चनाफ रचार में डूटे हुए हैं ये अर्विंद केज्रिवाल का रोट शो दिली के गोखुलपुर इलाके की ये तस्पीर आपके सामने आपका बड़ा बेटा बनके अर्विंद केज्रिवाल वहीं दूसरी तरफ सियास्ता दिली में गर्म है और पूरा मामला जो है वो एक तरीके से केंद्रिक चाहिन बाग पर नजर आ रहा है अर्विंद केज्रिवाल आपका बड़ा बेटा बनके अपने घर में कभी कोई बिमार हुआ कभी कोई बिमार हुआ उसके इलाज का इंतजाम किया और अपने घर का बड़ा बेटा बनके अपने बुजुर्गों को तीर ख्यात्रा कराई कराई नहीं कराई दोस्तों अब ये सारे जने कठे हो गए हमारे दिल्ली वालों के खिलाफ ये सारी पार्टियां कॉंग्रेस बीजेपी जेडियू आर जेडी एल जेपी पता नहीं कहां कहां से पार्टियां ये पूरे देश की सारी पार्टियां कठी हो गई क्यों इकठी हो गई दिल्ली वालों को हराने के लिए आएं आप है लोग आपके बेटे को हराने के लिए आएं ये लोग और दोस्तों अब ये बीजेपी वाले कह रहे हैं ये अपने 200 MP लेके आएंगे दिल्ली वालों के पास दो सो एंपी लेके आएंगे सतर मंत्री केंद्रिय मंत्री सतर केंद्रिय मंत्री लेके आएंगे इनके बाजबा के ग्यारा मुख्य मंत्री आएंगे बड़े बड़े धुरंदर लेके आ रहे हैं बीजेपी वाले जिल्ली वालों ने तो इनका साथ दिया नहीं अब ये सारे बारते लेके आ रहे हैं 200 MP लेके आ रहे हैं 70 मंत्री लेके आ रहे हैं 11 मुख्य मंत्री आ रहे हैं इनके क्यों आ रहे हैं जी आपको हराने के लिए आ रहे हैं दिल्ली वालों को हराने के लिए आ रहे हैं आपके पांग साल के काम को हराने के लिए आ रहे हैं आपके बेटे केजरी वाल को हराने के लिए आ रहे हैं ये हम सब लोगों का अपमान करने के लिए आ रहे हैं अब ये आएंगे और कहेंगे तुम्हारे स्कूल खराब है ये आएंगे, कहेंगे तुम्हारे महला क्लिनिक खराब है, तुम्हारे बिजनी खराब है, तुम्हारा पानी खराब है, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ चुप रहोगे तुम लोग, दिल्ली वाले अपनी बेज़िती बरदाश्ट करेंगे, ये पूरी दिल्ली में घूमे इनकी MP पूरी दिल्ली में इनके मुख्यमंतरी घुमेंगे आपके इलाके में आए तो इनसे पूछना सर्जी कौन से स्टेट से आयो पूछोगे सर्जी कौन से रज्ज से आये वो पताएगा अपना रज बोलो जी पधारो दिल्ली में आपका स्वागत है फिर पूछना जी इनके मुख्यमंतरी आएंगे इनके केंद्री मंतरी आएंगे बीजेपी वालों के इनसे पूछना बाइसाब आपके रज्जे में कितने घंटे बिजली आती है वो कहेगा चार घंटे दिन में क्या ना हमारे यहां तो 24 घंटे बिजली आती है पिर उनसे पूछना बाई साब आपके आप बिजली किस रेट पे आती है किस दाम पे आती है आपके आप बिजली आपके रेज्ज में वो कहेगा दस रुपे यूनिट बोलो जी दिल्ली में तो बिजली फ्री है है कि नहीं है फिर उनसे पूछना कि बाई साब आपके आप पानी किस रेट पे आता है महीने में आपके राच्च में एक आम आदमी के परिवार का कितना पानी का पिलाता है है वो कहएगा 2000 रूपय आप कहना घी अदिम्हें तो पानी मुफ्थ है। पूछना कि जिस राच्च से आयो उस राच्चच में यह कितने महळा क्लिनिक है वो गएगा यह क्या होता है तो चलो मैं दिखा के लाता हमारा मौला क्लेनक उनको दिखाना मौला क्लेने फिर उनसे पूछना जी आपके प्रज्जे में सरकारी स्कूलों के नतीजे कितने आए वो कहेगा 40% है बुला हमारे बच्चों के 96 प्रतिशत नतीजे आए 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 अ फिर उनको क्या ना जी बाओ जी राम राम चाय पियो अपने राज्जे में जाओ अपने राज्जे को संभालो दिल्ली वालों को भाशन देने की जुरूरत नहीं है उनको चाय पिला के अपने राज्जे में वापस बेग देना बोलो दिल्ली वालों को आपके भाशन की ज हराने के लिए मेरा क्या कसूर है मैं कहता हूँ मैं स्कूल ठीक करूँगा ये सारे मिलके कहते हैं केजरी वाल को हरा हो मैं कहता हूँ मैं इस्पदार ठीक करूँगा ये सारे मिलके कहते हैं केजरी वाल को हरा हो मैं कहता हूँ मैं मुहला क्रिनिक बनाऊंगा मैं बच्चों की पढ़ाई अच्छी करूंगा मैं कहता हूँ मैं बिजली 24 घंटे करूंगा ये सारे सांसद बीजेपी के ये सारी पार्टिया मिलके कहती है खेजली वाल को हराओ दोस्तों ये लड़ाई दिली के 2 करोड़ लोगों की इनके खिलाफ है जब ये आएं तो इन लोगों को बता देना दिली ने पिछले 5 साल के अंदर कितना विकास किया है इनको दिली का अप्मान मत करने देना दिली वाले अप्मान बरदाश्ट नहीं करेंगे इनको अपने अपने राचे में वापस भेज देना सारे दिली का काम बताके भारत मत की मैं शेखर कपूर लेके आ रहा हूँ प्रधान मंत्री सीरीज टू शनिवाराद दस बड़े